अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मेघना रोहिड़ा और आप सब देख रहे हैं Pakistan Stock Market Updates. तो आज का हमारा टॉपिक है power of law in stock market. तो इस वीडियो में मैं आपको power of law in stock market के सभी लॉज बताऊंगी जो कि स्टॉक मार्केट में जानना बहुत ज़रूरी है, जिसको जानने के बाद आप समझ जाएंगे कि किस तरह स्टॉक मार्केट में पावरफुल लोग हमेशा खुश रहते हैं, वो कैसे सोचते हैं और किन किन टेक्निक्स को यूज़ करते हैं। दोस्तों, ये वीडियो मैंने बड़ी मेहनत से बनाई है। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और इस वीडियो को भी लाइक करें। इस वीडियो में मार्केट की किसी भी कंडीशन में कामयाब रहने के लॉज बताए हैं। इसमें एग्जाम्पल्स तो बहुत पुराने हैं मगर आज भी अप्लाई होते हैं। अपने एजेंट को कभी ये ना बताएं कि आप इनसे ज़्यादा स्मार्ट और एक्सपीरियंस्ड हैं, और जब वो आपको ट्रेड करवाते हैं तो ट्रेडिंग के वक्त उसकी सिलेक्ट की गई कंपनीज पर बहुत ज़्यादा गौर भी करें और वक्ती प्रॉफिट को देखकर खुश ना हो जाएं। कुछ ही दिनों में आपको आइडिया हो जाएगा कि उसका मकसद आपका अकाउंट को ग्रो करना है या अपनी कमीशन जनरेट करना है। अगर वो आपको ऐसी कंपनी सिलेक्ट करवा रहा है जो फेस वैल्यू, फेस वैल्यू के आसपास है और कंपनी का डेट भी ज़्यादा है और कैश फ्लो भी नेगेटिव है, इसका मतलब है कि पॉजिटिव मार्केट में तो आप खुश रहेंगे और नेगेटिव मार्केट में आपको फील होगा कि जैसे कि कंपनीज बस बंद ही होने वाली हैं और उस वक्त आप एवरेज करते हुए भी डरेंगे। For example W T L, triple G L, Unity, Hascol और पैल वगैरह, क्योंकि इन कंपनीज़ के इंतखाब वॉल्यूम जनरेट करने के लिए किया जाता है, तो इसीलिए आप ऐसी कंपनी सेलेक्ट करें जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो और बॉटम रेट पे भी अवेलेबल हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल लोटे केमिकल, हम network limited, bank of Punjab, Shabbir tiles. अगर आप छोटे इन्वेस्टर हैं, उन कंपनीज़ में इन्वेस्ट किया है और फॉर एग्जांपल आप इन फ्यूचर फंस भी जाते हैं तो एवरेज भी कर सकते हैं और फिर इससे अच्छा प्रॉफिट भी कमा सकते हैं। और ऐसी बहुत सी कंपनीज़ हैं जिसमें आप एवरेज कर सकते हैं। आपको अगर एजेंट को ज़्यादा पैसे कमा के देकर आपको ज़्यादा ट्रेड करवाना है, क्योंकि मार्केट में आपके दोस्त कम और दुश्मन ज़्यादा होते हैं। एवरेज और मीडियम इन्वेस्टर के लिए O G D C, Engro polymer, Engro fertilizer, G H G L और बहुत सारी कंपनीज़ हैं जिनका पे आउट अच्छा है और डिस्काउंट रेट पे भी मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे कि कोहिनूर एनर्जी, कैपको। स्टॉक मार्केट में कम बोलने वाले ज़्यादा कामयाब स्टॉक हैं। लोगों को अपना पोर्टफोलियो हरगिज़ शेयर ना करें। कंपनी की रेपुटेशन आपका पहला चुनाव होना चाहिए। कंपनी की रेपुटेशन ही आपको पैसे वाला बना सकती है, इसलिए कंपनी की लीडरशिप ज़रूर चेक करें। जिस कंपनी की रेपुटेशन आपको नहीं मालूम स्टॉक मार्केट में, उसमें सिर्फ स्टॉप लॉस लगा के ही काम करें। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.